हेलो गाइज, आज के इस वीडियो में हम हमारी मोटरसाइकिल में कैमरास को इंस्टॉल करने वाले हैं। गाइज, आपने कार में वगैरह कैमरास को देखा है, डैश कैम कई सारे मार्केट में अवेलेबल हैं, लेकिन मोटरसाइकिल के लिए बहुत ही कम ऑप्शन है। तो आज के इस वीडियो में mercylion का M one five zero two dash cam को हम इंस्टॉल करने वाले हैं और mercylion ने हमें ये भेजा है टेस्टिंग के लिए। तो मैं हूँ आपका अपना Aki D Hot Pistonz। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइज, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका बॉक्स कितना बढ़िया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके की स्क्रीन यहाँ पे आने वाली है और दो कैमरास यहाँ पे आने वाले हैं गाइज। और बॉक्स में कुछ यहाँ पे ज़्यादा कुछ लिखा हुआ नहीं है, मॉडल नंबर यहाँ पे प्रिंटेड है। सो गाइज, यहाँ पे अब हम बॉक्स को ओपन कर रहे हैं। आप देख सकते हैं बॉक्स कुछ इस तरीके से ओपन होता है। थैंक यू नोट देखने को मिलता है आपको इसके अंदर और यूज़र मैनुअल भी यहाँ पे है गाइज, जिसको आप पढ़ सकते हैं। और इसके साथ साथ देख लो ये है वो डिस्प्ले और यहाँ पे कैमरास रखे हुए हैं गाइस। मैं आपको डिस्प्ले दिखाता हूँ। सबसे पहले देख लो कुछ इस तरीके का mercylion का M one five zero two display होने वाला है गाइस, जिसके अंदर एस डी कार्ड यहाँ पे ऑलरेडी इनबिल्ड है। ये इसके बटन्स हैं और यहाँ पे देख लो केबल कितनी लंबी मिल जाती है। तो इसको हम साइड में रखते हैं और बॉक्स में क्या-क्या आता है मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देख लो दो कैमरा आपको देखने को मिलता है गाइज, एक फ्रंट के लिए और एक रियर के लिए। इसको भी हम साइड में रखते हैं और उसके साथ साथ यहाँ पे आपको एक ब्लूटूथ रिमोट भी देखने को मिलता है, जिससे आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, इसको ऑन या फिर ऑफ कर सकते हैं। एसओएस का भी ऑप्शन यहाँ पे है और ये है सारे अटैचमेंट जिससे आप इसको मनचाही जगह पे माउंटिंग कर सकते हैं गाइस। और इसके साथ साथ यहाँ पे आपको कुछ पावर केबल्स भी देखने को मिलते हैं और इसके साथ साथ यहाँ पे आपको एक कार्ड रीडर भी देखने को मिलता है। सो गाइज, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे डिस्प्ले के ऊपर हमने माउंटिंग को लगा दी है। अब ये जो माउंटिंग है हैंडल बार पे फिट, फिट होगा कुछ इस तरीके। यहाँ पे आप देख सकते हैं।
इस डिस्प्ले को हम
लेफ्ट साइड में इंस्टॉल कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्योंकि लेफ्ट साइड में मुझे परफेक्ट व्यू नज़र आ रहा है। राइट साइड में हमने ऑलरेडी स्विच को इंस्टॉल कर रखा है, जिसकी वजह से डिस्टर्ब हो रहा था, तो हमने लेफ्ट साइड पे इसको इंस्टॉल कर दिया। हमने टैंक निकाल दिया है हमारे मोटरसाइकिल का, वो इसलिए क्योंकि इसकी जो वायरिंग है इसको हम प्रोफेशनल तरीके से टैंक से नीचे से होते हुए लेंगे, वो इसलिए क्योंकि अगर बाहर से लेंगे तो इंजन की हीट से वो जल सकता है या फिर कट सकता है, तो इसकी वजह से हम टैंक को यहाँ पे निकाल रहे हैं। गाइज यहाँ पे देखो ये इसका रियर कैमरा है और केबल देखो कितनी लंबी है और इसको बढ़िया तरीके से हमने अंडरपास कर रखा है टैंक के नीचे से। और यहाँ पे इसका कनेक्शन अब हम जोड़ने वाले हैं, देख सकते हैं ये अब मेन डिस्प्ले के साथ कनेक्ट हो चुका है गाइज। देख लो इसको कुछ इस तरीके से कनेक्ट किया जाता है।
अभी हम फ्रंट कैमरा को dvr से कनेक्ट कर रहे हैं कुछ इस तरीके से, और ये कुछ इस तरीके से टाइट किया जाता है गाइस, और ये waterproof है गाइस। यहाँ पे अभी मेन पावर केबल को हम कनेक्ट कर रहे हैं dvr के साथ और इसको टाइट कर रहे हैं। So guys main power connection को हमने यहाँ पे कुछ इस तरीके से कर दिया है, देख लो पॉजिटिव है ये जो येलो वाला जो पॉजिटिव में जा चुका है बैटरी के, और यहाँ पे जो ग्राउंड का कनेक्शन है वो नेगेटिव में हमने कर रखा है, और ये जो रेड वाला है ये एसीसी में जाएगा फ्लैशर, जो इग्निशन ऑन होते ही करंट जिसमें जाएगा, जिससे गाड़ी ऑन होते ही वीडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी। कुछ इस तरीके से सेटअप हमने कर रखा है। सो गाइज अभी हम कैमरे को इंस्टॉल कर रहे हैं। ये जो थ्री एम टेप है स्ट्रॉन्ग वाला, इसको हम निकाल रहे हैं। हम थ्री एम टेप को यहाँ पे लगवा रहे हैं एंड ये अभी बहुत स्ट्रॉन्गली फिट हो चुका है गाइस हमारी व्हीकल पे। अब ये इतनी आसानी से निकलेगा नहीं, बाकी आप चाहेंगे तो आप इसको स्क्रू से भी फिट कर सकते हैं।
लेंस का हटा पेपर, लेंस का पेपर निकाल।
सो कैमरा और डिवाइस इंस्टॉल हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कैमरा परफेक्टली यहाँ पे बहुत हार्ड तरीके से माउंट हो चुका है गाइस गम की मदद से। और यहाँ पे देख लो डिस्प्ले, ये भी बहुत स्ट्रांगली फिट हुआ है, हिलता डुलता बिल्कुल भी नहीं है। और फ्रंट कैमरा देख लो यहाँ पे हमने लगा दिया है। अब की को ऑन करते ही देख लो यहाँ पे डिस्प्ले स्टार्ट हो चुका है गाइज और वीडियो रिकॉर्डिंग भी यहाँ पे शुरू हो चुकी है। ये तीन इंच का छोटा सा डिस्प्ले है। यहाँ पे जो बटन दे रखा है इसको प्रेस करते ही आप कैमरे का व्यू यहाँ पे फुल स्क्रीन पे देख सकते हैं और यहाँ पे कॉम्पास भी दिखा रहा है जो कि आपको डायरेक्शन समझने के लिए इजी हो जाएगा। अब यहाँ पे देख लो ये पीछे हमारी इसुज़ु खड़ी हुई है और रियर व्यू बहुत ही क्लीन तरीके से यहाँ पे दिखाई दे रहा है और यहाँ पे दोनों कैमरे का व्यू एक साथ आप देख सकते हैं। यहाँ पे इनका ऐप आता है जिसमें आप लाइव यहाँ पे देख सकते हैं क्या कुछ चल रहा है और कैमरा भी स्विच कर सकते हैं। और यहाँ पे जो भी रिकॉर्डेड क्लिप्स हैं उसको मोबाइल में आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आप सेटिंग भी, सेटिंग में भी कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। सेटिंग में आप वीडियो रेजोल्यूशन को चेंज कर सकते हैं, ऑडियो को रिकॉर्ड करना है या नहीं वो भी कर सकते हैं, और डेट स्टैम्प का भी यहाँ पे ऑप्शन है, और लूप रिकॉर्डिंग को भी आप एक, दो या तीन मिनट के लिए सेट कर सकते हैं, और बाकी के सारे चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। और मोबाइल के अंदर भी प्लेबैक का ऑप्शन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी वीडियोस मोबाइल के इस ऐप में लोड हो रही हैं, जहाँ से आप वीडियो को चेक करके डाउनलोड कर सकते हैं। मैं आपको दिखा देना चाहूँगा, ये देख लो यहाँ पे ये सारी वीडियोस रिकॉर्डेड हैं और देख लो गाइस यहाँ पे क्लैरिटी। जो बाइक पे हमने कैमरास लगाए हैं ये उसके ओरिजिनल फुटेज हैं। आप देख सकते हैं क्लैरिटी किस तरीके से नज़र आती है।
थोड़ा सा क्लाउडी मौसम था तो कुछ इस तरीके की क्लैरिटी देखने को मिलती है। ये रात के समय पे आप देख सकते हैं कैमरास किस तरीके से कैप्चर कर पा रहे हैं वीडियोस को, और डे टाइम पे यहाँ पे देख लो बढ़िया तरीके से क्लीन पिक्चर क्वालिटी यहाँ पे रिकॉर्ड होती है और रात के समय ये डिस्प्ले क्लीन दिखाई देता है। हालांकि दिन के समय ये थोड़ा सा डल दिखाई देता है। हमने इसकी टेस्टिंग भी की, waterproofing. पहले हमने इसके ऊपर गरम-गरम चाय गिराई बढ़िया तरीके से, इसको हमने चाय पिला दी। उसके बाद हमने पानी भी डाला इसके ऊपर और अच्छे तरीके से इसकी waterproofing टेस्ट हमने किया, क्योंकि मोटरसाइकिल में आप जब चलाते हो तो बरसात वगैरह होते रहती है, तो ऐसी सिचुएशन में ये प्रोडक्ट ख़राब नहीं होना चाहिए। तो हमने इसके कैमरेज को भी बढ़िया तरीके से पानी में भिगो दिया, फिर भी ये काम कर रहा है। इसका जो ब्लूटूथ रिमोट है जिस पे कैमरा बटन दे रखा है, जिसको प्रेस करते ही अलग से वीडियो रिकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। एसओएस बटन है जिसको प्रेस करके फाइल्स को आप लॉक कर सकते हैं और स्क्रीन को ऑफ करना है तो पावर बटन यहाँ पे दे रखा है, बट रिकॉर्डिंग चलेगी। अब बात करते हैं हमारे ओपिनियन की, तो डिस्प्ले अच्छा है, अगर टच स्क्रीन होता तो और भी अच्छा होता। डिस्प्ले की ब्राइटनेस थोड़ी सी ज़्यादा होनी चाहिए और इनका जो सॉफ्टवेयर है ये और थोड़ा सा यूज़र फ्रेंडली होना चाहिए। बाकी ये जो डिस्प्ले और इसके अंदर जो वीडियोस रिकॉर्ड होते हैं, कैमरे की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, वायरिंग जो किट आती है इसके साथ इसकी भी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। सो अगर आप कुछ इस तरीके की बड़ी बाइक यूज़ कर रहे हैं तो ये जो $299 का ये जो डिवाइस है ये मुझे वर्थ लगा। बाकी आप बताओ आपको कैसा लगा। सो गाइज ये डिस्प्ले को ख़रीदना है तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां से जाके इसको परचेस कर सकते हैं और कूपन कोड भी मैंने दे रखा है जिससे आपको बहुत बढ़िया तरीके से डिस्काउंट भी मिल जाएगा। सो मिलते हैं अगली वीडियो में गाइज, अपना ख्याल रखना, हेलमेट पहन के गाड़ी चलाना। बाय बाय, जय हिंद।